ओम शांति। आज ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर और शिव बाप अपने ब्राह्मण भाग्यवान आत्माओं से मिलन मनाने के लिए आए। आज के महावाक्य बाप दादा के शिव जयंती के उपलक्ष्य पर चले हुए हैं, जिसमें बाबा ने हमें शिक्षा दी कि विशेषताएं परमात्म देन हैं, इन्हें विश्व सेवा में हमें अर्पण करना है। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 13 अक्टूबर 2024 के बाप दादा के अव्यक्त रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को। मुरली का सार है, विशेषताएं परमात्म देन हैं, इन्हें विश्व सेवा में अर्पण करो। मुरली की रिवाइज डेट है 11 मार्च 2002। विशेषताएं क्या हैं? परमात्म देन। परमात्म देन का सदुपयोग कैसे करें? परमात्म देन सदा विश्व सेवा में अर्पण करनी है। अभिमान किस किस रूप में आता है? गुण, योग, ज्ञान, सेवा, बुद्धि। जिसमें भी अभिमान होगा उसकी निशानी क्या होगी? उसको अपमान बहुत जल्दी फील होगा। विशेष शिव जयंती के दिन ब्राह्मण आत्माओं के कौन से दो लक्ष्य रहते हैं? स्वयं से प्रतिज्ञा का लक्ष्य, बाप की प्रत्यक्षता का झंडा लहराने का लक्ष्य। किस एक शब्द को विशेष अंडरलाइन करना है? निरंतर दृढ़ता। निरंतर दृढ़ता की निशानी क्या है? निरंतर हर संकल्प, बोल, कर्म द्वारा स्व में, सेवा में और संबंध में 100% सफलता। प्रत्यक्षता का आधार क्या है? सफलता। किस बात को अंडरलाइन करना है? निरंतर हर बात में दृढ़ता को। टीचर्स को बाप दादा ने कौन सा तख्त दिया है? सिर्फ सुनाना नहीं, लेकिन मुरली धारण कराना। आज का विशेष शब्द कौन सा है? निरंतर अटेंशन। टीचर्स को देखकर क्या अनुभूति होनी चाहिए? परमात्म गुणों की, परमात्म शक्तियों की, बाप दादा की पालना की। टीचर्स का कर्तव्य क्या है? हर एक का कनेक्शन बाप से जोड़ना। पुरुषार्थ का क्या अर्थ नहीं है? एक बार की गलती बार बार करते रहो और पुरुषार्थ को अपना सहारा बना लो। अल्पकाल के सहारे और बाप के सहारे में क्या अंतर है? अल्पकाल के सहारे दिखावा मात्र धोखेबाज हैं, एक बाप का सहारा छत्र छाया है।
Aaj ki Murli के अनुसार शब्दों के अर्थ इस प्रकार हैं। सोलह कला अर्थात संपूर्ण, गुरु भाई अर्थात बाप समान, मस्ताना अर्थात सदा मस्त रहने वाला, विशेष आत्माएं अर्थात परमात्म then के अधिकारी, यथार्थ पुरुषार्थी अर्थात पुरुष बन रथ द्वारा कार्य कराने वाले, नॉलेजफुल अर्थात माया को दूर से ही पहचान कर स्वयं को समर्थ बनाने वाले, टीचर अर्थात अपने फीचर्स द्वारा बाप का साक्षात्कार कराने वाली, फीचर्स द्वारा फ्यूचर स्पष्ट दिखाने वाली। हर बोल और हर कर्म सफलतापूर्वक होने को आजकल के यादगार में गुरु कहलाने वालों को सतवचन महाराज। क्या होने से क्या होता है? विशेषताएं नेगेटिव रूप में यूज़ करने से अभिमान का रूप बन जाता। विशेषताओं को परमात्म then समझने से विशेषता में परमात्म शक्तियां भर जाती। विशेषताओं को मेरा कहने से अभिमान और अपमान दोनों का सामना करना पड़ता। कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा क्यों है। ब्राह्मण जीवन में आने के बाद बाप द्वारा बहुत विशेषताएं प्राप्त होती हैं, क्योंकि बाप का बनने से विशेषताओं के खजाने के अधिकारी बन जाते हैं। विशेषताओं को नेगेटिव रूप में यूज़ करने से अभिमान का रूप बन जाता है, क्योंकि ब्राह्मण जीवन में आने के बाद बाप द्वारा बहुत विशेषताएं प्राप्त होती हैं। टीचर बनना बहुत बहुत श्रेष्ठ भाग्य की निशानी है, क्योंकि बाप दादा टीचर्स को गुरु भाई के रूप में समान रूप में देखते हैं, क्योंकि टीचर्स को बाप के आसन पर बैठने का हक मिलता है। विश्व के हिसाब से ब्राह्मण आत्माएं बहुत बहुत भाग्यवान हैं, क्योंकि कोर्टों में कोई की लाइन में हैं। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम ब्राह्मण आत्माएं बहुत बहुत भाग्यवान हैं कि संगम युग पर हमें परमात्म then मिली है और वो हैं विशेषताएं। इन विशेषताओं को हमें नेगेटिव रूप से यूज़ नहीं करना है, इनका प्रयोग विश्व सेवा के प्रति करना है, ताकि अन्य आत्माओं का भी कल्याण हो और हमें हर क्षेत्र में सफलता मिले। ओम शांति।